नमस्कार, वंदे मातरम। दोस्तों, स्वागत है आप सबका SainikPathshala में। जैसे आप बोर्ड पर देख पा रहे हैं दोस्तों, आज के इस वीडियो में पांच महत्वपूर्ण जानकारियों को लेके आया हूं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं सभी जानकारियों की ओर। इससे पहले कि आगे बढ़े दोस्तों, मेरा हमेशा की तरह आप सबसे आग्रह है, अगर SainikPathshala में आप पहली बार विजिट कर रहे हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए, इसका हिस्सा बने रहने के लिए और आपसे जुड़ी हुई भरोसेमंद जानकारियों को पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। सबसे पहली जानकारी, महत्वपूर्ण जानकारी, जैसे आप देख रहे हैं दोस्तों, SPARSH का डाटा चोरी हो गया है, पेंशनर्स हो जाइए सावधान। जी हां दोस्तों, एक मीडिया रिपोर्ट के हवाले से यह खबर सामने आई है दोस्तों कि SPARSH का जो डाटा है, कुछ डाटा चोरी हो गया है, लीक हो गया है, जिसकी वजह से पेंशनर्स जो है थोड़ा सा सावधान होने की जरूरत है। अब ये जो खबर, ये जो जानकारी सामने आई है, सबसे पहले तो मैं आपको न्यूज रिपोर्ट दिखाता हूं, उसके बाद समझाता हूं कि कैसे आपको सावधान रहने की जरूरत है। चलिए उस न्यूज रिपोर्ट को देखते हैं। अब दोस्तों ये जो जानकारी आप देख पा रहे हैं बेहद महत्वपूर्ण जानकारी है। The cyber express करके न्यूज पोर्टल है, उनके हवाले से मैं लेके आया हूं। जैसे आप देख पा रहे हैं, massive data leak at India's SPARSH pension portal puts defence personnel at risk, यानी कि कहीं ना कहीं SPARSH पेंशन पोर्टल का Data Leak होने के बारे में यहां जानकारी दी गई है। समीक्षा जैन करके कोई रिपोर्टर है, उन्होंने ये रिपोर्ट की और जनवरी दो आठ दो हजार चौबीस की ये रिपोर्ट है। जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ कई महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में यहाँ पर जानकारी दी गई है दोस्तों। और ये जो Data Leak है, अगर पेंशन पोर्टल से, SPARSH के पेंशन पोर्टल से अगर Data Leak हो जाए तो इसके इंप्लीकेशंस, इसके असर क्या हो सकते हैं। देखिए, implications of the SPARSH data leak, अगर Data Leak हुआ है तो उसके इंप्लीकेशंस, उसके असर क्या हो सकते हैं। देखिए कहां कहां असर हो सकता है। Pensioners profile management, pensioners data verification, application tracking, pension disbursement, life certificate submission, कई सारे ऐसे विषय हैं जो प्रभावित हो सकते हैं। तो आप सबने देखा दोस्तों कि एक सामने आई न्यूज रिपोर्ट के हिसाब से SPARSH का कुछ डाटा चोरी हो गया है, लेकिन आपने घबराना नहीं है, आपने सिर्फ सावधान रहना है। ऐसे में कोई अगर आपको कॉल आता है, किसी भी तरीके के जो है ओटीपी मांग के आता है, आपसे कोई पर्सनल इन्फो मांग के आता है, तो आप बिल्कुल भी शेयर ना करें। कोई आपको एसएमएस आता है, कोई लिंक भेजा जाता है, चाहे वो लाइफ सर्टिफिकेट से जुड़ा हुआ हो, चाहे आपको यह बताया जाए कि अगर आपने नहीं किया तो पेंशन बंद हो जाएगा, कुछ भी हो, आपने ना ही कॉल में कुछ आपने आपकी तरफ से इंफॉर्मेशन देना है, ना ही किसी अनजान लिंक को क्लिक करना है या किसी को कुछ जवाब देना है, बिल्कुल भी नहीं करना है। आप सावधान रहें। अब हमारी पीसीडीए से यह सवाल है कि लीक कैसे हुआ, इसकी जांच हो और पीसीडीए की तरफ से आधिकारिक जानकारी सामने आए कि लीक क्या हुआ है, कौन सा Data Leak हुआ है और उस Data Leak से कोई पेंशनर्स को खतरा तो नहीं है। यह जानकारी जरूर ऑफिशियल तरीके से पीसीडीए की तरफ से सामने आना चाहिए और अगर इस लीक, Data Leak में किसी का अगर गैर जिम्मेदाराना रवैया की वजह से ये Data Leak हुआ है तो उसके खिलाफ जांच होनी चाहिए और सख्त से सख्त कार्रवाई भी होनी चाहिए और ऐसे भी कदम उठाए जाए ताकि आने वाले समय में, भविष्य में इस तरीके का SPARSH की जो डाटा जो है वो लीक ना हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगली जानकारी की ओर। दूसरी जानकारी दोस्तों, अब राजकीय सिविल पेंशनर्स परिषद ने उठाया 18 महीने का DA और 5, 10 और 15% पेंशन बढ़ोतरी का मुद्दा। जी हां दोस्तों, लगातार पूर्व सैनिक संगठन और सिविल की जो पेंशनर संस्थाएं हैं वो अपनी तरफ से ये मांगे बार-बार उठाए जा रहे हैं कि हमारा जो 18 महीने का DA कोरोना के समय में जो फ्रीज करके रखा गया था उसको रिलीज कर दिया जाए और साथ ही साथ जो Additional पेंशन होता है जो 65 साल, 70 साल और 75 साल की उम्र में 5, 10 और 15% बढ़ोतरी का जो मुद्दा है उसको बार-बार पेंशनर्स की संस्थाएं उठा रही हैं, जो कि एक बिल्कुल भी वाजिब मांग है पेंशनर्स की तरफ से। चलिए एक मी-, मीडिया हाउस की तरफ से रिपोर्ट आया उसको दिखाता हूं। दोस्तों ये जो जानकारी आप देख पा रहे हैं हिंदुस्तान के हवाले से मैं लेके आया हूं, लंबित महंगाई भत्ता दिलाने को गरजे पेंशनर्स, यानी कि उत्तर प्रदेश राजकीय सिविल पेंशन परिषद ने 18 माह के रुके हुए महंगाई भत्ते के Arrear को तत्काल दिलाने की मांग की है। होती है उसको लेकर के भी जो है मांग रखी है, आप जैसे देख पा रहे हैं 8 जनवरी 2024 की ये जानकारी है, ये रिपोर्ट है। और यहाँ आप जैसे देख पा रहे हैं 18 महीने का रुके, रुके हुए DA के जो Arrear है उसके बारे में बात की गई है। और 80 वर्ष आयु से जो है 20% पेंशन की वृद्धि तो होती है, लेकिन साथ ही साथ जो है 65 में 5%, 70 में 10% और 75 वर्ष, वर्ष की आयु में 15% जो वृद्धि भी, अ, जो है एक मुद्दा जो है इसको उठाया गया है। तो आप सबने देखा दोस्तों कि ये मांग पेंशनर्स की तरफ से बार-बार उठाई जा रही है, जिसके ऊपर सरकार को भी गंभीर तरीके से सोचने की जरूरत है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगली जानकारी की ओर। एनपीसी आने दीजिए, 568 के Arrear का हम करेंगे भुगतान, SPARSH। जी हां, SPARSH की तरफ से बकायदा लेटर में यह कहा गया है कि एनपीसी यानी कि नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट जैसे जारी हो जाएगा हम बकाया का भुगतान कर देंगे। चलिए पीसीडीए ने यानी कि SPARSH की तरफ से पेंशनर को एक इंफॉर्मेशन दिया गया है, जो लेटर सीपीपीसी को लिखा गया है उसमें कुछ सवाल पूछे गए हैं सीपीपीसी से, उस लेटर को देख लेते हैं। दोस्तों पीसीडीए प्रयागराज का ये लेटर देख पा रहे हैं जो कि 3 जनवरी 2024 का लेटर है और ये लेटर जैसे आप देख पा रहे हैं सर्कुलर 568 से जुड़ा हुआ है। जब बैंक्स ने, सीपीपीसीज ने पेंशनर को सर्कुलर 568 का Arrear का भुगतान नहीं किया और पेंशनर ने जब Cpgrams में इसका गुहार लगाया तो पीसीडीए की तरफ से जो है सख्त हिदायत देते हुए बैंक्स के से कुछ सवाल पूछे गए, सीपीपीसी से कुछ सवाल पूछे गए, जैसे आप देख पा रहे हैं। तो इन सवालों में सबसे पहला सवाल यह है दोस्तों कि आप रीजन बताएं किस लिए आपने जो है सर्कुलर 568 का Arrear का भुगतान नहीं किया, जो कि अक्टूबर 2016 में ही जारी किया गया सर्कुलर है, उसका भुगतान क्यों नहीं किया, उसका रीजन बताएं। उसके बाद आप जो है नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट को फर्निश करें, यानी कि नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट जो है हमें भेजें, हमारे पास भेजा जाए। आगे जो है ड्यू ड्रॉन स्टेटमेंट भी हमें भेजा जाए ताकि हम अपनी तरफ से कार्रवाई कर सकें। आगे पेंशनर को भी इसकी जानकारी दी गई है और बताया गया है कि आप जो है अपना सीपीपीसी से कांटेक्ट में रहिए, सीपीपीसी से आप भी अप्रोच कीजिए और जो नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट है वो हमें जल्द से जल्द भिजवाइए ताकि हम आपका जो सर्कुलर 568 से जुड़ा हुआ जो इशू है उसके ऊपर हम अपनी तरफ से त्वरित कार्रवाई कर सकें। तो आप सबने देखा दोस्तों कि सीपीपीसी को जो है पीसीडीए की तरफ से इस तरीके से लेटर्स कई पेंशनर्स के केस में जा चुके हैं। अब जैसे ही एनपीसी सीपीपीसी की तरफ से SPARSH को आएगा, SPARSH की तरफ से भुगतान जो है 568 सर्कुलर का Arrear का जरूर हो जाएगा। चलिए अगली जानकारी की ओर दोस्तों, SainikPathshala का साथ और पेंशनर की जद्दोजहद रंग लाई, बढ़ा दिया SPARSH ने पेंशन। जी हां दोस्तों, कई सारे ऐसे पेंशनर्स हैं जो अपनी जायज पेंशन बढ़ोतरी की मांग को लेकर के दर बदर ठोकर खाते हैं, लेकिन जब उनका संपर्क SainikPathshala से होता है तो उनका काम भी बन जाता है। ऐसे ही एक पेंशनर के बारे में आज बताऊंगा जो OROP के जरिए उनका जो पेंशन में बढ़ोतरी हुआ था उसके लिए, उसको लेने के लिए भी उनको दर बदर ठोकर खाने पड़े। उनके जो केस है उस केस को लेकर के पीसीडीए ने सीपीपीसी को भी लेटर लिखा, लेकिन नहीं हुआ, काम नहीं हुआ। लेकिन अब जाकर के SPARSH की तरफ से उनका कॉरिजेंडम PPO भी जारी कर दिया गया और उन, उनके पेंशन में गजब बढ़ोतरी भी हुई है। चलिए जो पीसीडीए की तरफ से लेटर लिखा गया था और उनका जो कॉरिजेंडम PPO जारी हुआ है उनको देख लेते हैं। दोस्तों एक उम्र दराज वाले पेंशनर की जद्दोजहद की कहानी है ये। 9 अगस्त 2023 को जो है पीसीडीए से उनको रिप्लाई मिला था, जो कि सीपीपीसी को एड्रेस किया गया था कि आप जो है 666 सर्कुलर यानी कि OROP के सर्कुलर के हिसाब से पेंशनर की पेंशन में बढ़ोतरी कर दीजिए, लेकिन सीपीपीसी की तरफ से कुछ भी नहीं हुआ। उस बीच में उनका माइग्रेशन SPARSH में हो जाता है और अभी दोस्तों SPARSH की तरफ से उनका कॉरिजेंडम PPO जारी होता है। अब ये देखिए, ये जो है कॉरिजेंडम PPO उनको जारी हुआ है, ये दिसंबर 1985 के रिटायरी पेंशनर हैं कैलाश सिंह जी। अब इनको ये कॉरिजेंडम PPO पीसीडीए की तरफ से, SPARSH की तरफ से जारी कर दिया गया है। और जैसे आप यहाँ देख पा रहे हैं दोस्तों, उनका जो बेसिक पेंशन अठारह हजार चार सौ सत्ताईस रुपए था उसको अब बढ़ा करके इक्कीस हजार दो सौ चौवालीस रुपए कर दिया कर दिया गया है, जो कि OROP के हिसाब से उनकी पेंशन में बढ़ोतरी हुई थी, जिसको लागू अभी तक नहीं किया गया था। और आप जैसे यहाँ पर देख पा रहे हैं 8 जनवरी 2024 को उनका ये जो है कॉरिजेंडम PPO जारी किया गया है और अब बहुत जल्द इन पेंशनर को उनका बढ़ा हुआ पेंशन भी मिलना शुरू हो जाएगा। और जो पेंशन में डिफरेंस है 18,427 और 21,244 में जो डिफरेंस है उसका जुलाई 2019 से लेकर के अभी तक का पूरा Arrear भी पेंशनर को भुगतान हो जाएगा बहुत जल्द। तो आप सबने देखा दोस्तों, अगर सही जगह पर आप सही कार्रवाई करेंगे तो आपको आपका हक जरूर मिलेगा। इसलिए मैं कहता हूं SainikPathshala के वीडियोस देखिए, SainikPathshala के साथ जुड़े रहिए और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो SainikPathshala को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको सही इंफॉर्मेशन मिले और सही कार्रवाई करने का तरीका पता चले, ताकि आपकी भी जो जायज हक है, जो जायज मांग है, वो समय समय पर पूरी होती रहे। चलिए अगली जानकारी को और आगे बढ़ते हैं दोस्तों। रिकॉर्ड का लेटर एमएसीपी के लिए 3 से 4 महीने का समय लगेगा। जी हां, SainikPathshala से जानकारी पाने के बाद कई सारे ऐसे पेंशनर्स हैं जिनको एमएसीपी लागू था लेकिन नहीं मिला था, वो कार्रवाइयां कर रही हैं और रिकॉर्ड ऑफिस पीएओआर भी अपनी तरफ से उन कार्रवाइयों को आगे बढ़ा रहे हैं। ऐसा ही एक लेटर रिकॉर्ड ऑफिस का है, उसको देख लेते हैं। दोस्तों जैसे आप ये देख पा रहे हैं आर्मी मेडिकल कोर रिकॉर्ड यानी कि एएमसी रिकॉर्ड की तरफ से ये जो है पेंशनर के लिए लेटर भेजा गया है। जैसे आप देख पा रहे हैं नायक एमएसीपी 3। अब इस लेटर में जो महत्वपूर्ण बातें लिखी गई है वो आप जैसे देख पा रहे हैं, जिसमें रिकॉर्ड ऑफिस ने कहा है revision of service pension MACP 3 यानी कि एमएसीपी 3। अब जैसे आप देख पा रहे हैं it is to inform you that LPC cum data sheet for revision of MACP 3 has been forwarded to PAOR AMC by this office letter number so and so, यानी कि 1 जनवरी 2024 को उनका एलपीसी और डाटा शीट बना करके भेज दिया गया है पीएओआर को। आगे रिकॉर्ड ऑफिस बोलता है कि and the same will take at least 3 to 4 months for settlement, यानी कि रिकॉर्ड ऑफिस की तरफ से पेंशनर को जो है ये जानकारी दी गई है कि आपका एमएसीपी 3 के हिसाब से डाटा शीट और एलपीसी बनाकर हमने भेज दिया है, जिसको सेटलमेंट होने में आगे 3 से 4 महीने का समय लगेगा।
तो आप सबने देखा दोस्तों कि रिकॉर्ड ऑफिस ने पेंशनर को बोला है कि 3-4 महीने आप इंतजार कीजिए, आपकी कार्रवाई हमने कर दी है। तो आज के इस वीडियो में इन्हीं जानकारियों को लेकर आया था। आगे और कोई जानकारी दायक आपसे सरोकार रखने वाला विषय लेके मैं फिर से हाजिर हो जाऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।